नमस्कार आप देख रहे हैं अप्टी नीज आईए देखते हैं देवरिया की खबर देवरिया जनपत में एक बड़ा खुलासा हुआ जहां एक करोड रुपे से अधी के गरीबों का खादान को भाटपारानी के मार्केटिंग इस्पेटर राहुट सिंग ने डकार लिया और फरार हो गए यह खुलासा जिलादिकारी की जाज कमेटी ने किया है आपको बता दे कि अब गरीबों को रासन देने के लिए सासन ने डोर इस्टेट डिलेवरी की सुरुआत की है जिसमें जिले के विप्रन साखा गोदाम बंद हो चुके है लेकिन उसमें जो पुराने खादान रखे गए है उन बंद गोदामों की जाज के लिए जिला अधिकारी के दारा एक कमेटी गठित की गई है जाज कमेटी जब बिहाराज की सीमा पर इस्थित भाट परानी हाट साखा गोदाम पर पहुची तो चौकाने वाला खुलासा हुआ जहां इस्टार रिजिस्टर के अनुसार गोदाम में 10,111 बोरी गेहू और 6,655 बोरी चावल होनी चाहिए वहीं इसकी लागत लगबग एक करोड से अधिक की है इससे साफ जाइर होता है कि भाट परानी के मार्केटिंग इस्थितर राहुल सिंग ने 2,843 बोरी चावल और 7,374 बोरी गेहू रासन बेज दिया है इस बाबा जिलादिकारी ने बताया कि इस पूरे प्रकरट पर जाज के बाद मार्केटिंग इस्थितर राहुल सिंग के खिलाब बाट परानी थाने में एफाइयार दर्ज करा दी गई है और राहुल सिंग फरार बताय जा रहे है रासन की कुल कीमत जिलादिकारी के मुता करोड रुपे से अधिक की बताई जा रही है। दस हजार बोरे मौके पर कम हैं जो करीब पांच हजार क्वेंटल खाद्यान होता है। इसका संग्यान लेकर हम लोगों ने तीन बटे साथ में और अने धाराओं में उनकी जो राहुल सिंग हैं जो मार्केटिंग इंस्पेक्टर उनके वृत मुकदमा लिखाए गया है। यह भाटपरानी ग्लॉग है जन्पत दिवरिया का यहां का प्रक्राइगा। मार्केट वैलू उसकी एक करोड रुपए से अधिकी होगी और अगर उसके औरनी कॉस्ट जोड़ ली जाए जो फूड डिपार्टमेंट की हैं तो एक सा सवा करोड रुपए की कॉस्ट आएगी।